नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूसबाल इंडिया आपके साथ मैं हूँ काजो उनरा हैं इसमें कोरोना का केर लगातार बढ़ता जा रहा है यूपी में भी कोरोना बेकाबू हो रहा है रोजाना 30,000 से जादा मामने सामने आ रही है ऐसे में हमारा फर्ज है कि हम आपको अस्पतालों की सच्चाई दिखाएं इसलिए न्यूसबाल इंडिया की टीम मत्रा पहुंची और कोविड अस्पतालों का ज्वाजा लिया देखिए उसको लेकर भी लोग वहानी जा रहे है उसके साथ हमारे साथ यहां के डॉक्टर है सीमेश साथ उनसे बात करते हैं किस तरह की वेवस्ता है यांकी देखिए ऐसा है कि जैसा आपको पता है कि जलातकारी दोरह साथ पतालों कोविड अस्पताल दोस्यत कर दिया गया है यहां निरंतर मरीज आ रहे हैं हम भरती भी कर रहे हैं पूरा हमारा टक्ट मेडिकल स्टाप चाहें वो डॉक्टर को चाहें हमारे स्वीपरों सपाई करम चाहिए 24 घंटे दे रहे हैं और लगे हुए ऑक्सिजन की सप्लाई की थोड़ी परिशानी है लेकिन फिर भी साथ प्रसंद दोरह ऑक्सिजन सप्लाई हमें दी जा रही है अभी तैक ऐसा नहीं हुआ कि ऑस खतम हो गया लेकिन ऑक्सिजन हमें 24 घंटे चाहिए अब यहां मरीजियों को अपचार कर सकाएंगे अभी अपने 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 के लिए कम से कम सो स्लेंडर लंब वाले बढ़े वाले चाहिए ताकि खतम हो जाता हम तुर्ण लगा सकें आप आप यह समझ दीजिए कि जो हमारे जो ऑक्सिजन मतलब सेंट्रल ऑक्सिजन यून सेंट्रल ऑक्सिजन यूनिट में कम से कम यह समझ लिए आप तीन गंटे में लगबग तीन गंटे में आट से खतम हो जाते हैं तो हमें 100 स्लेंडर का स्टॉक तो चाहिए ही चाहिए मैं ताकि हम स्टॉक मेनेज कर सकें कुई दिक्कत हो जाए तो लेकिन फिर भी इस्पेसि सब्सक्राइब करें हाला कि कुछ डॉक्टर हमारे पास भेजे हैं कुछ मेंटेटर में कोई नहीं है बात करें तो हॉस्पिटल में समझ कितने पेसेंट हैं अभी देखिए अभी एक्जर्ट तो मुझे रेशो निमाम लेकि यहां 3040 की वीचे मरी हमारे पास मौजूद है नहीं मरी जा अरहे छा रहे जा रहे तो पता नहीं पड़ाता कि यहां ऐक लिष्वन लगाते जा रहे हैं लेकि अब जा रहे हैं लेकिन अक भीम कायं चार्यces सब्सक्राइब करने हैं यहाँ पर 200वेस्टा की जा रही है 200 मरीज्यों विवस्ता आपकि मेरे संग्यान में तो मुझे तो मेरे उखिए लेकिन अभी विवस्ता नहीं हो सकती हो सटा आगे वो करें विवस्ता एक प्रजन है वह हमारे साथ है उनको क्या समस्या, क्या पूछ ते न से जारी है? तो मरीज गेया नहीं है अब क्या आच नहीं बही देखा इस तरह से परजय तो हमारे साथ थे और जिन्हों ने कहा कि इस तरह की एक पेसेंट एक तेम्पो में भी इसमें पढ़ा हुआ है देखते हैं क्या हुआ इसकी कि यह हुआ है यह थी है यह उस्पिटल यह हुआ है तुम क्या बढ़ती हो रहे हैं नहीं हो रहे हैं पता ही नहीं पढ़ रहे हैं तो इस तरह की है आप क्या कहेंगे कि समस्या रही है परशानी है हमको तो सारी ज़िशनी हम पोल रहें आपसे कंचा सो फिटल में कोई लेने के लिए तयारी नहीं हो रहा है कि यह देखा वरिंदावन के हॉस्पीटलों में प्रॉम होस्पीटलों में इस तरह की समस्या है हाला कि अभी यहां पर एक टेमपो आ चुका है जिसमें काई सिलंडर रहें लेकिन अभी यहां पर लोगों को खाशी परशानी उठानी बढ़ रही है और जो पेसेंट हैं उनको तुरंती भरती नहीं किया जा रहा है तो जिस तरह से पूरे देश में तस्वीर सामने आ रहे थी उसी तरह की तस्वीर आज वरंदावन से भी सामने आई है अब देखते हैं कि यहां का जलापरशासन और स्वास्तेपरशासन इसको किस तरह से लिता है और कब तक इनको इलाज मिल पाता है सुरेश सेनी निज्वल इंडिया मत्रा